Hello everyone, welcome to my channel. Students कैसे हैं आप? स्टूडेंट्स सबसे पहले आज मैं आपको बता दूं कि आज हम लोग पढ़ने वाले हैं gravitation. एक नया चैप्टर मैं आपके लिए फिर लेकर आया हूं। मैंने आपसे कहा था कि मैं इसके नोट्स डिलीवर कर दूंगा, मैंने प्रॉमिस के अकॉर्डिंग मैंने डिलीवर कर दिए। आज मैं आपको इस चैप्टर के सारे टॉपिक्स में वीडियो में कवर करने वाला हूँ। स्टूडेंट्स आज हम स्टार्ट करेंगे Newton's law of gravitation. शुरुआत newton के लॉ से करें। स्टूडेंट्स एक्चुअली क्या है, यदि आप सीक्वेंस देखेंगे तो केपलर्स लॉ आपको पहले मिल जाता है, लेकिन मैं आपको यहाँ पे एक इंटरेस्ट बनाने के लिए एक अच्छा सा क्वेश्चन जो डेरिवेशन भी है थ्योरी पार्ट वाला वो कराने वाला हूँ। स्टूडेंट्स रही बात नोट्स की, तो नोट्स तो आपको मैंने ऑलरेडी डिलीवर कर दिए जिन जो फ्री ऑफ कॉस्ट है और आपने डाउनलोड कर लिए होंगे। यदि नहीं किए हैं तो जल्दी से जाकर डाउनलोड करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है स्टूडेंट्स। अब स्टूडेंट्स बात करते हैं कि चैनल की, तो चैनल पर यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जल्दी से जल्दी कर लें ताकि आपको कंटिन्यू वीडियो मिल सकें और आप अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ा सकें, क्योंकि अप्रैल लग चुका है, अप्रैल लगने वाला है, स्कूल चालू होने वाले हैं। स्टूडेंट्स पढ़ाई अब लगातार करना पड़ेगी। स्टूडेंट्स सो देखते हैं हमारा आज का लेक्चर शेड्यूल क्या है। आज का हमारा लेक्चर फर्स्ट है जो Newton's law of gravitation है, और ऐसे ही और दूसरे चैप्टर्स के वीडियोस मैंने वन बाय वन सब उसमें पहले ही आपको दे रखे हैं। यदि आपने उन्हें नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, जाकर देख सकते हैं ताकि आपकी पढ़ाई को आप आगे बढ़ा लें। सो बिना देरी किए शुरू करते हैं। आज का हमारा जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है Newton's law of gravitation. So students यहाँ पे हम देखते हैं कि न्यूटन्स ने क्या किया। देखिए मैं आपको एक सिंपल सी बात बता दूं कि मैं आपको ये कहूँ कि दो ऑब्जेक्ट एक दूसरे के पास रखे हैं या एक दूसरे से काफ़ी दूर रखे हैं, तो हम सिर्फ ऑब्जेक्ट देख पाते हैं, उसके बीच की डिस्टेंस को देख पाते हैं, महसूस कर पाते हैं। लेकिन न्यूटन ने कुछ आगे का किया, उन्होंने देखा कि दो ऑब्जेक्ट जो एक दूसरे से पास हो या उनसे कुछ दूरी पर हो, डिस्टेंस पे हो, तो स्टूडेंट्स वो एक दूसरे के बीच में एक अट्रैक्शन फोर्स लगाते हैं। अपने इन दोनों ऑब्जेक्ट के बीच में एक अट्रैक्शन फोर्स वर्क करता है। इस अट्रैक्शन फोर्स की वैल्यू निकालने के लिए न्यूटन ने दो इंपॉर्टेंट लॉ दिए और इसी पे से उनका एक डेरिवेशन बना जो Newton's law of gravitation कहलाता है। सो स्टूडेंट्स देखते हैं क्या है। Sir Isaac Newton gave the law of attraction force between two bodies which known as Newton's universal law of gravitation. इसको हम कहते हैं Newton's law of gravitation या universal law of gravitation, दोनों नाम से इसको जाना जाता है। universal law of gravitation भी कहा है तो newton नाम की कोई जरूरत नहीं होगी, अंडरस्टूड है कि वो न्यूटन्स लॉ ही है। सो स्टूडेंट्स यहाँ पे उन्होंने क्या किया, देखिए मैं आपको सिंपल बातों में बताता हूँ। मैंने आपको बताया कि दो बॉडीज है जिनको एक फिक्स डिस्टेंस पे हमने रखा है, उन दोनों बॉडीज के बीच में जो फोर्स लग रहा है उसकी स्टडी newton ने की थी और उसका एक कैलकुलेटिव फॉर्म हमें बताया, वही हमें इस क्वेश्चन के आंसर के रूप में बताना है। Every particle in universe attracts each other. Universe में हर पार्टिकल एक दूसरे को अट्रैक्ट करता है स्टूडेंट। तो यहाँ पे अट्रैक्ट की बात हम कर रहे हैं तो ये बात आपको भी अंडरस्टूड है, बताने की जरूरत नहीं कि हर पार्टिकल एक दूसरे को अट्रैक्ट करता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि उन दोनों के बीच जो फोर्स लगता है वो फोर्स क्या है, which directly proportional to the product of masses of the particles. वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है उन बॉडीज के पार्टिकल्स, जो पार्टिकल्स हमने या जो बॉडीज लिए उनके मासेस के प्रोडक्ट के प्रोपोर्शनल होता है, और inversely proportional to square of the distance between them. और ये फोर्स जो होता है वो उन दोनों पार्टिकल्स के बीच की डिस्टेंस के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। इन दोनों बात को इन्होंने इसमें एक साथ बताया। मैं आपको यहाँ समझाते समय इन दोनों को डिफरेंट करके बता दूंगा तो आपको डेरिवेशन करने में काफ़ी ईजी हो जाएगा। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे आप देख रहे हैं कि दो बॉडीज M1 और M2 जिनके मासेज यहाँ ली हुई है। देखो बॉडीज आप दिख रही है छोटी छोटी और उनके मासेज M1 M2 और उनको r distance पे हमने प्लेस कर दिया है। तो r distance place करने पे इनके बीच में एक फोर्स लग रहा है जिसको हम F के नाम से बता रहे हैं। यहाँ पे F के रूप में बता रहा है, इसको डिनोट कर रहे हैं F से। Let masses of two bodies are M1 M2, they are apart from at r distance and force F is acting between them. ये हमने स्टेटमेंट इसके लिए बना लिया कि ये जो हमने डायग्राम बनाया इसके लिए हमने जो स्टेटमेंट दिया वो यहाँ पे लिखा हुआ है अकॉर्डिंग टू लॉ। अब फर्स्ट लॉ क्या कहा था कि जो अट्रैक्शन फोर्स होता है वो उन बॉडीज के मासेस के प्रोडक्ट के इन प्रोपोर्शनेट होता है। तो देखिए उसको हम अकॉर्डिंग टू फर्स्ट लॉ बताएं तो हम इसको इस तरीके से लिख लेंगे। देखिए जो फोर्स है is directly proportional to product of their masses. अब वो मासेस क्या क्या है यहाँ पे मैंने आपको पहले बताया मासेस M1 और M2 है। तो देखिए M1 M2 का प्रोडक्ट कर दिया है यहाँ पे और उसके प्रोपोर्शनेट है वो उन दोनों के बीच में लगने वाला फोर्स। तो ये हमारा फर्स्ट लॉ हो जाता था। अब एक काम करते हैं, इसी स्टेटमेंट में से जो यह स्टेटमेंट हमने पढ़ा अभी, इसको हम दो पार्ट में डिवाइड करके दो लॉ बना लेते हैं। हम बना नहीं सकते, उन्होंने लॉ दिया है, हम अपने ईजी फॉर्म बनाने के लिए इसको दो पार्ट में दो इक्वेशन के रूप में बना लेते हैं, तो हमारे सॉल्व करने में हमें ईजी रहेगा। देखिए मैं इसको इक्वेशन फर्स्ट दे देता हूँ यहाँ पे, तो ये आपके लिए इक्वेशन फर्स्ट हो जाएगा। ये हमारा इक्वेशन फर्स्ट हो गया। अब वहाँ पे उसी स्टेटमेंट में आगे एक बात की है कि ये जो फोर्स होता है दोनों बॉडीज के बीच लगने वाला फोर्स, ये उनकी डिस्टेंस के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो देखिए वो भी हम बना लें, तो F is proportional to 1 upon r square. Students यहाँ देखिए डिस्टेंस का स्क्वायर है और इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, इसलिए 1 अपॉन are square. इसको हम दे सकते हैं सेकंड लॉ। समझाने के लिए सेकंड हम कह रहे हैं, वो एक्चुअली जो है एज it is ही है वो। तो ये हमारे पास दो इक्वेशन आ गई और दोनों फोर्स की इक्वेशन है। अब आप इसको कंबाइन करते हैं, इन दोनों को हम कंबाइन कर रहे हैं, तो combine equation first and second, combine equation first and second, इनको हम यदि कंबाइन कर देंगे तो आप देख रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड में एफ कॉमन है, दोनों में एफ है, तो हम एक एक एफ को एक ही बार लिखेंगे। देखिए F is proportional to m1 into m2 और इंटू 1 अपॉन are square, जो सेकंड लॉ हमने सेकंड इक्वेशन बनाया था उसको हमने लिख लिया यहाँ पे। ये तो आपको I think समझ में आ गया होगा। अब यदि हम इसको आगे के स्टेप में लेते हैं तो हम m1 और m2 इसको 1 से इंटू करेंगे, तो 1 से इंटू करने पे क्या हो जाएगा, m1 into m2 upon r square, ये आ जाता है।
यहाँ पे हमारी कॉमन बात समझ में आती है कि हम इस जो प्रोपोर्शनल साइन का यूज़ कर रहे हैं इसको हटाना ज़रूरी होता है और उसकी जगह पर हमें एक कांस्टेंट को लेना होता है। हम यहाँ एक कांस्टेंट जनरली हम हमारे दिमाग में कंसेप्ट सी बन जाती है कि कांस्टेंट है ना के होता है या आर होता है, क्योंकि गैस कांस्टेंट are को देखा है और जो कॉमन कांस्टेंट है वो हम के ही लेते हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ स्पेसिफिक कांस्टेंट्स को लिया जाता है जैसे जी, तो यहाँ मैं कांस्टेंट को लूँगा जी, मैंने नहीं लिया है ये, it's already taken by Newton, तो इन्होंने newton ने इसको लिया है, तो यहाँ पे हम उसको लिखेंगे। So F is proportional to, देखिए प्रोपोर्शनल साइन हटा रहे हैं, जी कांस्टेंट लगा दिया हमने, m1 into m2 upon r square. तो ये हमारे लॉ का एक मैथमेटिकल फॉर्म आ जाता है स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे ये वैल्यू आपने देख ली कि F की वैल्यू क्या आ रही है, G into m1 m2 upon r square student. तो यही उनका जो है लॉ का एक फॉर्म कहलाता है, इसे ही हम न्यूटन स्क्वायर लॉ कहते हैं या इनवर्स स्क्वायर लॉ के नाम से भी जाना जाता है, या न्यूटन्स लॉ के नाम से, Newton's law of gravitation के नाम से भी जाना जाता है। किसी भी रूप में टीचर्स आपको एग्जाम में घुमा के पूछ सकते हैं, तो आप उसको इजी फॉर्म में लेके सॉल्व कर लें, क्योंकि आपको इतने सारे शब्द, इतने सारे जो स्टेटमेंट्स याद रहेंगे, इतने सारे नाम याद रहेंगे, तो आपका कॉन्फिडेंस अपना बढ़ा ही हुआ होगा कि शायद यही क्वेश्चन वही है, शायद बहुत सोचना नहीं पड़ेगा कि क्या ये वही क्वेश्चन है क्या कि और कोई सा हो सकता है। इसलिए मैंने इतने सारे नाम आपको बता दिए स्टूडेंट। यहाँ पे समझ में आ गया आपको स्टूडेंट। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। यहाँ मैं जी की वैल्यू को आपके सामने निकाल के देता हूँ स्टूडेंट्स कि जी की वैल्यू हम कैसे निकालेंगे। देखिए जी की वैल्यू निकालना है क्योंकि हमने जी कांस्टेंट लिया है, तो हम यहाँ मेंशन भी करेंगे कि जी क्या है, एक कांस्टेंट है। तो यहाँ साइड में हम इसको मेंशन कर देंगे स्टूडेंट कि G is a constant called universal gravitational constant. इसको यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट कहा जाता है जी। इसकी एक पर्टिकुलर वैल्यू होती है जो मैं आगे स्टेटमेंट में बताने वाला हूँ। एक पर्टिकुलर वैल्यू इसके हम कैलकुलेट भी कर सकते हैं, लेकिन हम पहले आगे इसको सॉल्व करना देखें कि इसकी वैल्यू कैसे निकाली जाए। अब जैसे इसकी वैल्यू निकालना हो तो आप इस फार्मूले को यूज़ कर लेंगे। देखिए वापस से F equal to G m1 into m2 upon r square. F के अपॉन में हम 1 कंसिडर कर लेते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो G m1 into m2 equal to F into r square. Obviously हमें g की वैल्यू निकालना है, g की वैल्यू निकालना है तो g equal to F into r square upon m1 into m2। So students हमें ये वैल्यू मिल गई g equal to F into r square m1 into m2। अब इस वैल्यू को हम क्या करेंगे स्टूडेंट, इसी से हम लोग यहाँ f की और g की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। देखिए मैं यहाँ पे एक काम करता हूँ, आपको समझाने के लिए कुछ वैल्यूज ले लेता हूँ। यहाँ पे जैसे मैं यहाँ वो वैल्यू ले रहा हूँ, कौन सी वैल्यूज है वो देख लें आप लोग कि मान लो हम इन दोनों मासेस को यूनिट ले लें, m1 equal to 1 kg m2 equal to 1 kg और उनके बीच की distance r equal to 1 metre. F अपनी प्लेस पे, F की प्लेस पे F ही रखेंगे हम लोग। ये तीन वैल्यू हम इसमें पुट करते हैं। तीन वैल्यू यदि हम पुट करेंगे इसमें तो देखिए क्या होगा, G equal to F into R कितना है, 1 मीटर है, तो 1 मीटर स्क्वायर लिख लेते हैं यहाँ पे, अपॉन m1 m2 कितना है, 1 kg into 1 kg। तो हमारी स्टेप मिल जाएगी हमें G equal to F into 1 upon 1 square, यानी एक्चुअली G equal to क्या मिल गया हमें, F मिल गया। अब स्टूडेंट्स इस बात को ध्यान दें आप लोग कि G equal to F मिल गया है, तो ये वैल्यू हमें जो G equal to F मिली यही हमारा स्टेटमेंट बनाएगी स्टूडेंट्स। तो क्या हुआ, आपको मैं हिंदी में यहाँ एक्सप्लेन कर देता हूँ इस चीज़ को कि देखिए ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, ये जो G है, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की वैल्यू उस फोर्स के इक्वल होती है जो फोर्स उन दो ऑब्जेक्ट के बीच में लगा होता है जिनके मासेस यूनिट हो और उन्हें यूनिट डिस्टेंस पर प्लेस किया हो। ये स्टेटमेंट हमें समझ में आना चाहिए। क्या कहा, एक बार फिर रिपीट करता हूं मैं कि ग्रेविटेशनल कांस्टेंट जो होता है, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, उसकी वैल्यू किसके, उसकी जो कैलकुलेट या न्यूमेरिक वैल्यू होती है उस फोर्स के इक्वल होती है जो फोर्स दो यूनिट ऑब्जेक्ट के बीच में लगता है जिनको यूनिट डिस्टेंस में रखा गया हो। देखिए यहाँ जो दिख रहा है आपको ब्लू लेटर में, ये वही स्टेटमेंट लिखा हुआ है, तो मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। Universal gravitational constant is numerically equal to the force of the gravitation. देखिए force of the gravitation acting between two bodies, acting between two bodies, उन दो बॉडीज के बीच में एक्ट कर रहा है, of unit masses and placed at unit distance from each other, जो यूनिट मास क्या हो और एक दूसरे से यूनिट डिस्टेंस पे प्लेस किए गए हो। तो ये बात यहाँ पे हमें क्लियर हो जाती है। तो हमने ये पूरा जो है इस लॉ को समझ भी लिया, Newton's law of gravitation, इसका थ्योरी पार्ट भी आपने देख लिया, मैंने मैथमेटिकल पार्ट भी इसका पूरा सॉल्व कर दिया आपके सामने। साथ में हमने जी की वैल्यू निकाल के उसकी डेफिनेशन को भी बना दिया। कभी कभी जी का क्वेश्चन बन जाता है कि what is G, capital G, तो कैपिटल जी के लिए हमें इस क्वेश्चन को फिर से लेना पड़ेगा और जी की वैल्यू इस तरह से जिस तरह हमने स्टेटमेंट बनाई है वो बना के देना पड़ेगी। तो स्टूडेंट्स ये तो हमने बात देख ली। अब यहाँ हम अगले पॉइंट पे आते हैं कि इसमें और कौन से पॉइंट्स हमें ऐड करना चाहिए जिससे इस क्वेश्चन का एक रिचनेस आ जाए, इस क्वेश्चन के अंदर एक डेप्थ आ जाए और इसके अंदर थोरोनेस आ जाए। तो वो हमारा पॉइंट होगा कि इसके लिए हम इसकी यूनिट को निकालें और डायमेंशन फार्मूला को निकालें। तो मैं एक काम करता हूँ, आपको पहले यूनिट निकाल के इसकी बता देता हूँ स्टूडेंट। देखिए इसकी यूनिट निकालने के लिए हमें फिर से उसको पॉइंट को लेना पड़ेगा, F equal to G m1 into m2 upon r square. तो यहाँ पे मैं g की यूनिट निकालने के लिए इसको फिर सॉल्व करूँगा आगे, F into r square equal to G m1 into m2। So students यहाँ पे g की वैल्यू यदि हम निकालते हैं तो g equal to F into r square upon m1 into m2। अब आप सभी जानते हैं कि फोर्स की वैल्यू क्या होती है, newton, तो मैं उसको newton लिख देता हूँ यहाँ पे।
Are distance है, डिस्टेंस की यूनिट होती है मीटर स्क्वायर, मीटर और मीटर पर स्क्वायर लगाया तो हमने मीटर स्क्वायर लिख दिया यहाँ पे। मासेस जो होते हैं वो क्या होते हैं, केजी में होते हैं, तो मैंने यहाँ केजी इंटू केजी लिख दिया। ये हमारे लिए जी इक्वल टू क्या मिला, newton metre square upon kg square. यदि हम इसको लिखते हैं सही ढंग से तो newton into metre square पर केजी स्क्वायर, ये हमारा एसआई सिस्टम में इसका मेजरमेंट होगा, एसआई सिस्टम में इसका यूनिट होगा। सो स्टूडेंट्स ये हमने एसआई यूनिट इसकी निकाल दी। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को इस लॉ के साथ ही निकालना होता है, इसे अलग से नहीं पूछा जाएगा। पूछा जाएगा तो आप 2 मार्क्स में कर सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन पूछा गया है तो आप ऑब्वियसली इसकी यूनिट जरूर निकालें। अब इसके डायमेंशन फार्मूले की बात करते हैं। तो डायमेंशन फार्मूला निकालने के लिए सबसे पहले हम देखेंगे कि डायमेंशन फार्मूला इससे निकालें, F equal to G M1 into M2 upon R square. अब स्टूडेंट्स यहाँ पे G तो एज it is हमें रखना है, फिर से वैसे ही तो कैलकुलेशन करेंगे तो आपको भी मैंने करके बताया था, जैसे G की वैल्यू निकाल ली थी newton metre square पर kg square, तो G की वैल्यू हम डायरेक्ट निकाल लेते हैं यहाँ से, तो वो आप स्टेप देख के कर सकते हैं। G equal to F into R square upon M1 into M2। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे हम डायमेंशन फार्मूले की बात करेंगे तो G equal to force का होता है MLT minus 2, ये आपको पता है, ये फोर्स का लिख दिया। R एक डिस्टेंस है, सो डिस्टेंस का होता है L, L का स्क्वायर अपॉन मासेस का होता है M, M into M। अब यदि हम न्यूमरेटर्स की पावर से सॉल्व करते हैं स्टूडेंट्स, तो यहाँ आप देखेंगे कि M और यहाँ देखिए L की पावर 1 है, यहाँ L की पावर 2 है, तो वो हो जाएगी L की पावर 3, L की पावर 3 हो गया, T की पावर -2 अपॉन M square. अब M की पावर्स को हम सेपरेट कर ले, ये हम पहले प्रीवियस चैप्टर में हम सीख चुके हैं इसको, L cube और T की पावर -2। अब यहाँ पावर ऊपर जाएगी तो G equal to M की पावर 1 में से 2 गई तो बची -1 L cube T minus 2। ये इसका डायमेंशन फार्मूला रहेगा स्टूडेंट। तो ये इस तरीके से आप डायमेंशन फार्मूला इसका निकाल सकते हैं। ये हमारे पास दोनों आ गए, हमने यहाँ यूनिट को भी निकाल दिया है, देखिए यूनिट भी निकाल दी और डायमेंशन फार्मूला निकाल दिया। ये कंप्लीट क्वेश्चन हो जाता है। कंप्लीट क्वेश्चन का मेन यही होता है कि आप पहले उस क्वेश्चन को इंट्रोडक्शन दें, इंट्रोडक्शन देने के बाद उसका मैथमेटिकल पार्ट लॉ को बताएं, लॉ को बताने के बाद मैथमेटिकल पार्ट को सॉल्व करें, उसके बाद उसकी यूनिट्स और डायमेंशन फार्मूला भी जरूर बता दें। सो होप आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay blessed and good bye.